दोस्तों, मैं फैयाज और आप देख रहे हैं Hindi Tech Videos. आज मैं आपको एक educational video बनाने का तरीका बताऊंगा। असल में आज मैं यूट्यूब में मैंने एक वीडियो देखा, educational video, तो मुझे उस जिस तरीके से उस वीडियो को बनाया गया था वो तरीका मुझे बहुत अच्छा लगा, तो मैंने सोचा क्यों ना हम इस तरीके को आपके साथ शेयर करें। तो चलिए हम ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे, वीडियो शुरू करते हैं। और ये तरीका आपको कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा, पसंद आए तो लाइक करना और चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलना। इसमें सबसे पहले आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना है। ये जो तरीका है मोबाइल से बनाने का तरीका है, और इसमें आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना है Power Point, माइक्रोसॉफ्ट का Power Point. ये आप सबको पता है, पीपीटी जी बोलते हैं इसको, पीपीटी भी बोलते हैं। तो इस Power Point को आप प्ले स्टोर से फ्री में अपने मोबाइल में डाउनलोड कर सकते हैं। तो देखिए ये डाउनलोड हो गया, ठीक है। अब उन भाई साहब ने जैसा बनाया था, मैं भी सोच रहा हूँ कि उन्होंने शायद किस तरह से बनाया है, तो मेरे दिमाग में जितना है वो चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए ये Power Point यहाँ पे डाउनलोड हो गया, ओपन हो गया। यहाँ पे आपको प्लस का एक आइकन दिख रहा है, ये ऊपर यहाँ प्लस का आइकन दिख रहा है। तो सिंपली इस प्लस के आइकन को क्लिक करेंगे तो यहाँ पे न्यू एक पेज बनाने बोल रहा है। तो यहाँ ब्लैक प्रेजेंटेशन जो सबसे पहला है इसे हम क्लिक कर लेंगे और ये क्रिएट करके ये ओपन हो गया। यहाँ देख सकते हैं ये ओपन हो गया। अब करना हमें ये है कि हमें यहाँ जो लिखा है double tap to add title, यानी इसमें जो कुछ लिखा हुआ है इसे डिलीट कर देना। तो क्या करना है, एक बार हम इसे टैप करेंगे, एक बार टैप करेंगे तो डिलीट का ऑप्शन आ जाएगा, यहाँ डिलीट कर देंगे। एक बॉक्स डिलीट हो गया, एक और बॉक्स बचा है तो हम इसे भी एक बार टैप करेंगे और यहाँ ऊपर डिलीट का ऑप्शन आ गया, हम इसे डिलीट कर देंगे। तो ये एक पेज हो गया। यहाँ देखिए नीचे लिखा हुआ एक, एक लिखा हुआ यानी एक पेज। तो हम ऐसे ही यहाँ पे दो तीन पेज, हम चार पेज क्रिएट कर लेते हैं। यहाँ नीचे देखिए ये चार पेज बन गए। ये पहला पेज यहाँ क्लिक करेंगे आया, ये दूसरा पेज, यहाँ भी ये डब्बे बने हुए तो इन्हें डिलीट करना है। कैसे करेंगे, एक बार टैप करेंगे डिलीट बटन दबाएंगे, एक बार टैप करेंगे डिलीट बटन दबाएंगे, दूसरा भी क्लियर हो गया। तीसरे को भी ऐसे ही हम क्लियर कर लेंगे, इसको डिलीट कर लेंगे, यानी इस बॉक्स में कुछ लिखा नहीं होना चाहिए। फिर हम चौथा, इसे भी हम क्या करेंगे, ऐसा टैप करेंगे और डिलीट कर देंगे, टैप करेंगे डिलीट कर देंगे। ये देखिए डिलीट हो गया। ये चार बॉक्स हमारे पास आ गए, यानी चार पेज आ गए और चारों बिल्कुल क्लियर है, इसमें कोई भी चीज़ लिखी हुई नहीं है, ठीक है। अब इसके बाद आपको क्या करना है, अपने मोबाइल का जो ऑटो रोटेट है, यहाँ देखिए इसे ऑटो रोटेट को ऑफ कर देना है और हमें अपने मोबाइल को घुमा लेना है। अब देखिए मैं आपको घुमा कर दिखाता हूँ, लैंडस्केप मोड में कर लेना है। ये देखिए लैंडस्केप मोड में हमारा मोबाइल आ गया, ठीक है, लैंडस्केप मोड में आ गया। अब यहाँ ऊपर आपको ये एक आइकन दिख रहा है, प्ले बटन का आइकन दिख रहा है, ये देख सकते हैं प्ले बटन का आइकन है। तो सिंपली हम इस प्ले बटन के आइकन को क्लिक कर देंगे, ये देखिए, और ये देखिए अब आ रहा है वन ऑफ फोर, ये देखिए वन ऑफ फोर पहला पेज आ गया, ठीक है। अब ये पेज खुल गया, ये समझिए हाथ से लिखने वाली वीडियो बनाने की चीज़ बता रहा हूँ मैं। अब यहाँ पे आपको दो तीन ऑप्शन दिख रहे हैं। यहाँ पे ये एक पेंसिल का ऑप्शन दिख रहा है, ये ये पेंसिल का ऑप्शन जब आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे लिखने का ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। इसके बाद इसके बाजू वाला आपने कुछ लिख दिया उसको डिलीट करना है, तो इस बाजू वाले क्लिक करेंगे तो हाँ एक इरेजर है, इरेजर को आप लेंगे तो आप इसको मिटा सकते हैं, ठीक है। फिर हम यहाँ पे देखिए ये इरेजर का ऑप्शन है, फिर हम इसे क्लिक करेंगे और पेंसिल का ऑप्शन आ जाएगा। ये देखिए पेंसिल सेलेक्ट करेंगे और हमें जो भी यहाँ लिखना है, ये असल में उन एजुकेशन चैनल चलाने वाले को लिए है जो मैथ्स के ट्रिक्स बताते हैं, यानी बड़े बड़े क्वेश्चन नहीं बताते, मैथ्स के ट्रिक बताते हैं, छोटी छोटी चीज़ें बताते हैं। तो आप यहाँ बहुत आराम से लिख सकते हैं जो भी आपको लिखना हो। और आप इसमें अगर थोड़ी सी प्रैक्टिस करेंगे तो, तो इसमें बहुत सा बहुत आसानी से आप बहुत सी चीज़ें आप लिख सकते हैं, बहुत आराम से बहुत सारे सवाल सॉल्व करके बता सकते हैं, ट्रिकी सवाल बता सकते हैं। अब ये चीज़ लिख दिया, इसे डिलीट करना है तो सिंपली इसे क्लिक करेंगे और इरेज ऑल पे क्लिक करेंगे तो पूरा क्लियर हो जाएगा। लेकिन मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, मान लीजिए आपके पास कोई सवाल है जिसे आप समझा रहे हैं, आपने समझाते समझाते जो भी लिखा यहाँ लिख दिया आपने, ये आपका पेज भर गया। तो आप अपने जो भी व्यूअर आप उनको समझा रहे भाई three plus three is equal to six होता है, इसके बाद हमें क्या करना है, तो इसके बाद क्या करना है उसके लिए सिंपली आप पेज को यहाँ पे वापस पेंसिल को क्लिक कर दीजिए और पेज को स्क्रॉल कर दीजिए, दूसरा पेज आ जाएगा। यहाँ देखिए टू ऑफ फोर आ गया, यानी दूसरा पेज खुल गया। फिर आप यहाँ पेंसिल को सेलेक्ट करेंगे, फिर आप यहाँ लिखेंगे जो भी आपको लिखना है, समझाना है, जो भी समझा लीजिए। समझाने के बाद अगर आप डिलीट करके दूसरा समझाना चाहते हैं तो ठीक है, अगर इसी सवाल में अगर आपको कुछ बच जाता है और समझाना है तो फिर आप पेंसिल को एक बार वापस अनटिक कर दीजिए और एक बार आप यहाँ पे और आगे बढ़ जाइए, ये आपका तीसरा पेज आ गया। फिर आप यहाँ एक बार टैप करेंगे ये चीज़ आ जाएगा, एक बार टैप करेंगे स्क्रीन पे ये सारी चीज़ें आ जाएंगी। फिर पेंसिल को टिक करेंगे और फिर आप लिख सकते हैं। पेंसिल के कलर को जैसे डू लिख दिया, पेंसिल के कलर को चेंज करना है तो वापस इसके बाजू वाले को क्लिक करेंगे, यहाँ पे जो भी कलर सेलेक्ट करेंगे वो सेलेक्ट हो जाएगा। तो इस तरह से आप अपने मैथ के ट्रिकी सवाल को यहाँ बहुत आसानी समझा सकते हैं। इसमें मैं एक चीज़ बता दूं, इसमें थोड़ी प्रैक्टिस की जरूरत है। अगर आप प्रैक्टिस करेंगे लिखने की, अगर आप प्रैक्टिस करेंगे लिखने की तो आपकी जो ये लिखने की ताकत है ये बहुत बढ़िया हो जाएगी। इसमें मैंने उस भाई का देखा वीडियो, उसने बहुत अच्छा वीडियो बनाया, बहुत बढ़िया से मैथ्स के सवाल को समझाया। ये एक्चुअली मैथमेटिक्स समझाने के लिए ज़्यादा अच्छा है। अगर आप नए यूट्यूबर हैं, आपके पास पैसे नहीं है, आपके पास टच पेन और बाकी और पैड, टच पैड और वो सारी चीज़ें खरीदने के पैसे नहीं है और आप मोबाइल से ब्लॉगिंग करते हैं, मोबाइल से यूट्यूब की वीडियोस बनाते हैं, तो ये एप्लीकेशन मुझे लगता है, ये एप्लीकेशन नहीं, ये तरीका मुझे लगता है कि बहुत अच्छा है कि आप इस तरीके से अपने लिए वीडियो बना सकते हैं जो कि बहुत अच्छा वीडियो बनेगा। और अगर आपके पास ट्रिकी सवाल है मैथमेटिक्स के तो आप इसमें बहुत आराम से बना सकते हैं। और अगर आपको इरेज करना है तो आप यहाँ से इरेज कर देंगे। अगर एक एक चीज़ को इरेज करना है तो आप सिंपली यहाँ इरेज वाले बटन को दबाएंगे और जिसको क्लिक करेंगे वही चीज़ इरेज होगा, जहाँ पे आप क्लिक करेंगे वही इरेज होगा। और अगर आप ऑल पे दबा देंगे इरेज ऑल तो सारी चीज़ें डिलीट हो जाएंगी। तो यहाँ पे आप चाहे जितने पेज पहले बना सकते हैं, आठ पेज, दस पेज, बीस पेज बना सकते हैं, बना के इसके वीडियो को आप बहुत आसानी से अपलोड कर सकते हैं। तो इसको करने के लिए आपको स्क्रीन रिकॉर्डर चाहिए, यानी कि चलिए हम एक बार और शुरू से देखते हैं, हम इसे बंद करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, स्क्रीन रिकॉर्डर ऑन करना होगा। ये तो मैंने उस एप्लीकेशन के बारे में बताया था कि कैसे काम करता है। अब देखिए स्क्रीन रिकॉर्डर ऑन करना होगा, यहाँ अलाउ कर देते हैं हम। ये देखिए हमारा ड्यू स्क्रीन रिकॉर्डर ऑन हो गया। हम इसे क्या करेंगे, रिकॉर्डिंग के लिए स्टार्ट कर देंगे, स्टार्ट now. ये देखिए हमारे काउंटडाउन शुरू हो गया और ये हमारी रिकॉर्डिंग शुरू हो गई। ठीक है, रिकॉर्डिंग शुरू हो गई। रिकॉर्डिंग शुरू होने के बाद से हमें क्या करना है, वापस आना है कहाँ पे, अपने एप्लीकेशन के पर पावर पॉइंट, ये देखिए पीपीटी पावर पॉइंट, इसे एप्लीकेशन पे वापस आना है और हम यहाँ जहाँ से बंद किए थे वहीं से हम ये ओपन हो गया, तो हम इसे बंद करने के लिए काट देते हैं और हम इसको डिस्कार्ड कर देते हैं। ठीक है, अब ये देखिए चारों पेज हैं, हम पहला पेज लेंगे, ये पहला पेज खुल गया। अब फिर इस प्ले बटन को क्लिक करेंगे और ये चीज़ आ गई। आप यहाँ देखिए वन ऑफ फोर यानी चार पेज है जिसमें ये पहला पेज खुला है। अब इसमें लिखना है, आप लिख सकते हैं, ये सारे तरीके मैंने बता दिए हैं। जब आपकी पूरी वीडियो कंप्लीट हो जाए, जब पूरी वीडियो यहाँ कंप्लीट हो जाए तो आप यहाँ पे स्क्रीन को यहाँ से इसको पहले ऑफ करेंगे, यहाँ से ऑफ कर देंगे। ऑफ करने के बाद इस बटन को दबाएंगे और ये आपकी, आप चाहे इसे रखें चाहे आप हटा दें, जो भी आपकी मर्जी, कीप करना चाहें कीप कर दीजिए। उसके बाद यहाँ से आपको ये स्टॉप कर देना है। ये वीडियो बन के तैयार हो गई। ये देखिए अब ये वीडियो बन गई, लेकिन इस वीडियो में आगे पीछे की कुछ चीज़ें जुड़ी हैं। मैं आपको इसमें दिखा दूं, इसमें आगे पीछे की कुछ चीज़ें जुड़ी हैं, जैसे कि ये रिकॉर्डिंग का टाइम है, या लास्ट में आप जाते हैं तो ये देखिए, ये हमारी जो हमने वीडियो रिकॉर्ड की थी वो हमारी वीडियो है जो अभी चल रही है, प्ले हो रही है। तो इस तरह से हमने वीडियो बनाया था। जब आप इसमें सवाल जवाब बनाए तो एक चीज़ आप ध्यान रखें कि जब आप इसमें ये जो ब्लैक जहाँ तक आता है लकीर, उसके पहले ही आपके सवाल होने चाहिए। जैसे आप अंदाज़ा लगा लें कि ये लकीर कहाँ तक के आता है। जैसे मान लीजिए कि ये वीडियो चल रही है, ये लकीर यहाँ तक क्या आता है, तो आप कोशिश करें कि इसके नीचे ही आप सब चीज़ लिखें, ताकि ये बार बार जब ये नीचे आता है तो आपके वीडियो में कोई किसी तरह की डिस्टर्बेंस ना हो। तो इस तरह से आप अपने वीडियो को बाद में यहाँ से क्रॉप कर सकते हैं। क्रॉप करके इसके लास्ट को जहाँ तक आपको चाहिए वहाँ से वहाँ काट सकते हैं, पीछे का आगे का जहाँ से चाहिए वहाँ से वहाँ तक के आप काट सकते हैं और अपने यूट्यूब चैनल पे अपलोड कर सकते हैं। तो मैथमेटिक्स का वीडियो बनाने के लिए ये बहुत अच्छा तरीका है। अगर आपके पास अगर आपके पास बजट नहीं है, अगर आपके पास लैपटॉप, ट्राइपॉड और सारी चीज़ें खरीदने के पैसे नहीं हैं, तो आप इस तरीके का यूज़ कर सकते हैं। इस तरीके में सबसे अच्छी बात यह है कि आपको ना ही किसी लैपटॉप की ज़रूरत पड़ेगी, ना ही किसी बड़े टच पैड की ज़रूरत पड़ेगी, राइटिंग पैड की ज़रूरत पड़ेगी, किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वाइट बोर्ड की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप सिंपली अपने मोबाइल की स्क्रीन को रिकॉर्ड करके एक मैथमेटिक्स का बहुत अच्छा यूट्यूब वीडियो बना सकते हैं। ये मैं एक तरीका ढूंढ रहा हूँ वीडियो बनाने का। ये देखिए आप ये कैसा काम करता है। एक बार स्क्रीन टैप कर, ये देखिए, ये देख सकते हैं आप, ये बहुत शानदार है, ये बहुत शानदार है। सवाल है, चार जवाब है और जो सही जवाब है वो अपने आप रेड हो जाता है। इसके बाद नेक्स्ट सवाल भी आता है और आपको कुछ करना नहीं है, स्क्रीन रिकॉर्डिंग शुरू कर देना है और इस चीज़ को बस उंगली यहाँ घुमाना है और ये उंगली आपकी रिकॉर्ड भी नहीं होगी क्योंकि खाली स्क्रीन रिकॉर्ड होगा। और ये चार ऑप्शन आ गए और ये सही जवाब आ गए। इसके बाद एक और इस तरह से ये मैं एक मैं अभी इसको शुरू कर रहा हूँ, देखिए कैसा होता है। अगर मेरा सब ठीक ठाक रहा तो मैं इसका तरीका बताऊंगा। हालांकि ये मोबाइल से नहीं बनता है, ये लैपटॉप कंप्यूटर से बनता है। मैंने लैपटॉप कंप्यूटर बना के इसको यहाँ पे लाया है। तो आपको ये पूरी वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा और चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन बटन को दबा दीजिएगा ताकि मेरे नए वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मेरे इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।